परिचय। बस एक ऐसी प्रणाली है जो डाटा को एक स्रोत से दूसरे स्रोत तक ले जाती है। कंप्यूटिंग की शुरुआत में बस का इम्प्लीमेंटेशन या कार्यान्वयन सिस्टम बस द्वारा प्राप्त किया गया था। बसेस के विभिन्न प्रकार हैं जो डेस्कटॉप कंप्यूटर्स में प्रयोग किए जाते हैं। उनमें से कुछ हैं E I S A, I S A, P C I, V L S, A G P आदि। बसेस। बस एक भौतिक कनेक्शन का सेट है जो एक दूसरे के साथ संवाद या कम्युनिकेट करने के उद्देश्य से कई hardware घटकों द्वारा साझा किया जा सकता है। बस का उद्देश्य है संचार के लिए आवश्यक पाथवेज की संख्या को कम करना और एक ही डाटा पर सभी संचार या कम्युनिकेशन को ले जाना। इसमें सभी hardware, सॉफ्टवेयर घटक और प्रोटोकॉल्स भी सम्मिलित होते हैं। बसेस पर सूचना इलेक्ट्रिक पल्सेस की एक श्रृंखला की तरह चलती है। प्रत्येक पल्स वन बिट या ज़ीरो बिट का प्रतिनिधित्व करती है। बस का आकार और चौड़ाई इस बात पर निर्भर करती है कि वह एक साथ कितने बिट्स को लेकर चलती है। बस की गति और क्षमता पल्स पर और इस बात पर निर्भर करती है कि वह एक सेकंड में कितनी तेज़ी से इस डाटा को संचालित करती है। कुछ बसेस प्रत्येक साइकिल के दौरान दो स्टेप्स चलती हैं। इसे बस को डबल पंपिंग करना कहा जाता है। बसेस के दो प्रकार होते हैं, पहला इंटरनल बस और दूसरा external bus. Internal bus data, address, instruction और अन्य जानकारी को प्रोसेसर में स्थित रजिस्टर और अन्य आंतरिक घटकों के बीच में चलाती है। एक्सटर्नल बस प्रोसेसर के बाहर स्थित होती है और प्रोसेसर के माध्यम से डाटा, एड्रेस, इंस्ट्रक्शंस और अन्य जानकारी रजिस्टर घटकों और अन्य आंतरिक घटकों के बीच ले जाती है। बसेस समानांतर बसेस हो सकती हैं, जिसमें डाटा समानांतर में चलता है, या एक सीरियल बस हो सकती है जो डाटा को बिट क्रमवाचक यानी सीरियल रूप में चलाए। बस की विशेषताएँ। बस की गुणवत्ता पता करने के लिए ये देखा जाता है कि वो कितनी मात्रा में एक साथ जानकारी प्रेषित कर सकती है। इस मात्रा को बिट्स में दर्शाया जाता है, जो डाटा भेजने वाली लाइंस की गिनती पर निर्भर करता है। बस की गति को इसकी आवृत्ति और प्रति सेकंड प्राप्त या भेजे जाने वाले डाटा पैकेट की संख्या द्वारा परिभाषित किया जाता है। हर बार जब डाटा भेजा या प्राप्त किया जाता है तो उसे एक चक्र या साइकिल कहा जाता है। इस तरह से बस की अधिकतम स्थानांतरण गति का पता चल सकता है। डाटा की मात्रा जो समय की प्रति इकाई से स्थानांतरित हो रही हो, उसकी गणना फ्रीक्वेंसी से इसकी चौड़ाई को गुणा करके की जाती है।
बसेस के लक्षण। प्रत्येक बस दो महत्वपूर्ण लक्षणों से बनी होती है, पहला डाटा बस और दूसरा एड्रेस बस। अधिकतर इसे डाटा बस कहा जाता है क्योंकि यही लाइनें स्थानांतरित होने वाले डाटा को ले जाती हैं। एड्रेस बस उन लाइन्स का सेट है जो जानकारी को मेमोरी से बस तक और बस से मेमोरी तक ले जाता है। चूँकि बस एक डाटा चैनल है जिसके माध्यम से जानकारी बहती है, इसलिए अगर बस अधिक चौड़ी है तो इसके पाथ से अधिक जानकारी प्रवाह कर सकते हैं। इन विशेषताओं के कारण बस की बैंडविड्थ बताती है कि सैद्धांतिक रूप से कितनी मात्रा में जानकारी निश्चित समय में बस में स्थानांतरित की जा सकती है।